Hello and welcome दोस्तों, मैं अंश और आपके अपने यूट्यूब चैनल ऑलवेज हिस्ट्री में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज है 28 मई और आज के करंट अफेयर हम लोग देखने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो, और अगर आपने पहले से सब्सक्राइब कर रखा है तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और इस वीडियो में आप कमेंट करिए कि आपको वीडियो कैसा लगा या आप कितने प्रश्न के उत्तर जो है आप पहले से जानते हैं। साथ ही साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। चलते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जिस देश ने कहा कि वह कोरोना वायरस वैश्विक महामारी से निपटने के लिए पाकिस्तान के प्रयासों में मदद के लिए उसे 60 लाख डॉलर देगा, तो वह देश है अमेरिका। इसको फिर से देखेंगे, अमेरिका देश ने कहा कि वह कोरोना वायरस वैश्विक महामारी से निपटने के लिए पाकिस्तान के प्रयासों में मदद के लिए उसे 60 लाख डॉलर देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है, हाल ही में जिस देश के राष्ट्रपति ने ओपन स्काई संधि से अलग होने की चेतावनी दी, तो वह भी है अमेरिका। अमेरिका के देश यानी कि डोनाल्ड ट्रंप ने ओपन स्काई संधि से अलग होने की चेतावनी जो है दी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मौसम दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो विश्व मौसम दिवस 20 मई को मनाया जाता है। 20 मई को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जिस देश के प्रधानमंत्री ने कोरोना वायरस के कारण देश में लगे आपातकाल को समाप्त करने का निर्देश दिया, तो वो है जापान। हाल ही में जापान देश के प्रधानमंत्री ने कोरोना वायरस के कारण देश में लगे आपातकाल को समाप्त करने का निर्देश दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जिस देश के तेज गेंदबाज शेहान मदुशंका को ड्रग्स रखने के आरोप में हिरासत में लिया गया है, तो इसका जो है श्रीलंका के हैं। हाल ही में श्रीलंका के तेज गेंदबाज सेहान मदुशंका को ड्रग्स रखने के आरोप में हिरासत में लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है इथियोपिया द्वारा जिस नदी पर एक मेगा जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया जा रहा है, जिसने नदी के अनुप्रभाव में स्थित देशों में यथायथ मिस्र तथा इथियोपिया के मध्य जल युद्ध की संभावना को बढ़ा दिया है, तो वह नदी है दोस्तों नील नदी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व स्वास्थ्य संगठ-, संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ ने हाल ही में जितने उम्मीदवारों के मानव परीक्षण में प्रवेश करने की घोषणा की है तो वो है आठ। इसको एक बार फिर से देखते हैं, डब्ल्यू एच ने, डब्ल्यू एच ओ ने हाल ही में आठ उम्मीदवारों के मानव परीक्षण में प्रवेश करने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, भारतीय सेना में अफसर और महिला शांति दूत उत्तराखंड की जिस मेजर को संयुक्त राष्ट्र सैन्य gender advocate of the year के अवार्ड से सम्मानित करेगा तो उनका नाम है सुमन गावनी। तो सुमन गावनी भारतीय सेना में अफसर और महिला शांतिदूत उत्तराखंड की संयुक्त राष्ट्र सैन्य gender advocate of the year award से सम्मानित करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व इस्पात संघ ने हाल ही में वर्ल्ड स्टील रिपोर्ट जारी की। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में क्रूड स्टील में जितने परसेंट की गिरावट आई है, तो इसका जवाब है पैंसठ प्रतिशत। विश्व इस्पात ने हाल ही में वर्ल्ड स्टील रिपोर्ट जारी की। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में क्रूड स्टील में पैंसठ परसेंट, जी हाँ दोस्तों, पैंसठ परसेंट की गिरावट आई है। लास्ट क्वेश्चन अपना देखते हैं। हमारा लास्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये है 25 मई। 25 मई को अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस मनाया जाता है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.